अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ matar pulao की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो एक बार आप इसे मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसके लिए मैंने दो चम्मच भर के तेल लिया है। तो मैं इसे कुकर में बना रही हूँ। तो कुकर में मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है और कुछ खड़े मसाले, एक चम्मच ज़ीरा है, आधा चम्मच काली मिर्च है, तीन छोटी इलायची है, दो बड़ी इलायची है, तीन लौंग है, तीन से चार दालचीनी के टुकड़े हैं और एक तेज़ पत्ता है। इसे डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। उसके बाद इसमें प्याज डाल देना है। तो मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को लंबाई में कट कर लिया था, उसे डाल दिया है। इसे गोल्डन ब्राउन कर लेना है। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें दो cup matar को मैंने अच्छी तरह से धो लिया था, इसे डाल देना है और दो मीडियम साइज़ के आलू को डाल देना है। इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है सात से आठ मिनट के लिए। गैस का फ्लेम फास्ट करके इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। उसके बाद इसमें एक चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, इसे भी अच्छी तरह से मैंने फ्राई कर लिया है। फिर इसमें छः से सात हरी मिर्च बीच में से कट करके डाली है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को डाला है कट करके और थोड़ी सी हरी धनिया डाली है। हरी धनिया डालने से Pulao का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। उसके बाद इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक लिया है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसमें मैंने एक चम्मच garam masala डाला है, मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे ढक के स्लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पका लेना है। तो 10 मिनट हो गए थे, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। उसमें चावल डाल दिया है मैंने। तो मैंने आधा किलो बासमती Rice लिया था, उसे डाल दिया है। इसमें तीन गिलास मैंने पानी डाला है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और ढक्कन लगा के एक सीटी आने तक इंतज़ार करना है। जब एक सीटी आ जाए तो देखिए हमारा Pulao तैयार हो गया है। तो खिले खिले हैं ये चावल और टेस्टी है ये Pulao. तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन जाती है ये Pulao की रेसिपी। आपको अगर ये झटपट Pulao बनने वाली रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो मिलते हैं अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।